नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां हम आपको मौसम का ताजा अपडेट बतलाने आए हैं। राजधानी Patna समेत bihar के 23 जिलों को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि बारिश और वज्रपात के आसार हैं, साथ ही साथ लोगों को सावधान रहने के लिए भी कहा गया है। क्या कुछ मौसम को लेकर ताजा जानकारी मौसम विभाग की तरफ से दी गई है, चलिए हम आपको विस्तार से इस वीडियो में बताते हैं। मौसम विभाग ने आज bihar के 30 जिलों में हल्की बारिश की संभावना जताई है। वहीं चार जिले में यानी कि बांका, गया, कैमूर और रोहतास में भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। जमुई, सीतामढ़ी, गोपालगंज और सिवान में दोपहर बाद अचानक से मौसम ने करवट ली है और झमाझम बारिश हुई थी। Patna में शाम छह बजे से तेज बारिश हुई है। कल सुबह से राजधानी में आज बादल छाए हुए हैं, तेज हवा भी चल रही है। मुंगेर और भागलपुर में सुबह सुबह हल्की बारिश में बारिश की गतिविधियां लगातार बनी है। बादलों की आवाजाही है और नमी के कारण उमस भरी गर्मी से लोग काफी ज्यादा परेशान थे, लेकिन अब उनकी परेशानी कम होते हुए नजर आ रही है। मौसम विभाग केंद्र Patna के अनुसार आज यानी कि यानी कि 9 सितंबर को Patna, गया, जहानाबाद, नालंदा, नवादा, बक्सर, भोजपुर, भभुआ, रोहतास, औरंगाबाद, अरवल, शेखपुरा, लखीसराय, बेगूसराय सहित 34 जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। साथ ही साथ आपको बताते चलें कि Patna में आज पूरे दिन बादलों की आवाजाही लगी रहेगी। उमस बढ़ने से के बाद देर शाम आधे घंटे तेज बारिश होगी। वहीं बार की शाम की बात करें तो Patna में अचानक से बादल छाए, हल्की बारिश से बादल जो है वो देखने को मिली। जहां एक तरफ राजधानी Patna समेत bihar के 38 जिलों में बारिश और वज्रपात को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने आज के दिन bihar के कई जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। वहीं अगर हम बात राजधानी Patna की करें तो राजधानी Patna में भी कल देर शाम बारिश देखने को मिली। तेज बारिश के साथ लोगों को उमस भरी भरी गर्मी से थोड़ी राहत मिली है। आपको बताते चले कि मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी पहले ही दे दी गई थी कि 8 और 9 सितंबर को bihar के कई जिलों में बारिश हो सकती है। वहीं कल बीते दिन यानी कि शुक्रवार की बात करें तो शुक्रवार को गया, Patna, बांका, औरंगाबाद कई जिलों में बारिश देखने को मिली है। और आज यानी कि 9 सितंबर को ही सुबह से राजधानी Patna में भी बादल हल्के छाए हुए नजर आ रहे हैं और मौसम विभाग ने कई जिलों को लेकर आज के दिन भी अलर्ट जारी किया है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम खबरों के लिए और अपडेट के लिए देखते रहे News4Nation.